इस वीडियो में देखेंगे कि IMPARFECT square के स्कुर्ट कैसे निकरेंगे जो नमबर IMPARFECT square है जिनसे कभी-कभी competitive exam में उनका स्कुर्ट निकलने की हमें ज़रुरत पढ़ जाती है तो आप पर बड़ी कि 87 के आज़ पास perfect square कोन सा है तो हमें पता है 87 के आज़ पास 81 perfect square है जिसका square us guy 9 थैज अब क्या करेंगे 87 जो कि हमें webok hacia 87 मेंस से 81- रेगंगे answer और यह जो 9 है उसका double करेंगे उसे आपर ॹ्ऐड कर देंगे और इसका आएगा वह होगा 87 श्क्वेर मतलब 9.6 divided by 18 मतलब 9.6 divided by 18 मतलब 9.6 divided by 18 तो यह एक्जार निय एक्च्वाइचर नियुक्ड पॉइंट थी तो यह जो आन्सर आता है यह एक्च्वाइचर के बहुत ही ज्यादा करिब आता है तो एक्जेक्टली एंसर यह ए एक्जेक्ट एंसर है लेकिन बहुत ही जादा करिव आता है एक्जेक्ट ऐसर की अब देकैंगे नेक्स्ट 39 के लिए 30 के पास जो पर्फेक्ट स्क्वेर आता है वह आमें पाता है 36 जिसका स्क्वेर आता है 12 तो यह 3 divided by 12 जो वेल्यू है कि वह होगी 0.25 तो एंसर होगा 6.25 जो कि एप्रक्जिमेट एंसर है एक्चुल एंसर आता है 6.24 यह है एक्चुल एंसर और एप्रक्जिमेट एंसर आमने निकाला 6.25 जिसमें कुछ ज्यादा फरक नहीं है और कॉंप्रिटिव एक्जाम् बहुत ही आसान और फास्ट है क्या है अब देखें कि स्क्वेर रूट आप 12 12 के पास जो एक्जाम्ट स्क्वेर है वह है 9 इसका स्क्वेर रूट आता है 3 अब 12 में से 9 गए तो बचे 3 और इस 3 के डबल है 6 तो 3.5 तो यह है हमारा एंसर और एक्ट्वाल एंसर है 3.46 तो देखें कुछ ज्यादा फर्णने पड़ता है तो इसके पास में जो पर्फेक्ट स्क्वेर आता है वह है 121 जिसका स्क्वेर है स्क्वेर रूठ है 11 अगर 138 में से 121 गए तो रहते है 17 और 11 का डबल होता है 22 तो यह हमारा एंसर आएगा 11 डिवाड़ेड़ वाई अभी यह क्याल्कुलेशन थोड़ा सा हाड है लेकिन अप्रोग्जिमेट अगर निकलना चाहे तो ज्यादा आणनी अगर मैं निकलूंग स्क्वेर और म आढल पैदाए गोग्यकुलेशन राज करेंगे 5 को क्या है यह हमारा आप्रोग्जिमेंड अखनाा है आप्रोग्जिमेट यह का ड्यांसर यह 11.75 यह एग्शे मिलेंगर आपरने और 10 तो बोटी nude आजान है स्क्वेर रूट औफ 16 इसके पास है वो हता है चार फरक है 2 का और 4 का डबल 8 तो एंसर आएगा 4.25 तो यह थी स्क्वेर रूट आप इंपरफेक्ट स्क्वेर नंबर से उनका स्क्वेर रूट निकलने की टेक्निक तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा यूचपू किजीव. Thank you so much.